अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क के खास कार्यक्रम शंख ध्वनि में आपका स्वागत है। आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बसंत पंचमी के बारे में, जहां हम आपको बताएंगे पूजन विधि और मुहूर्त से जुड़ी जानकारी। हिंदू कैलेंडर के अनुसार माघ माह में शुक्ल पक्ष के पांचवें दिन बसंत पंचमी मनाई जाती है। हिंदू धर्म में इस दिन को बेहद शुभ मानते हैं। इस बार ये त्योहार 16 फरवरी 2021 को मनाया जाएगा। मान्यता है कि इस दिन मां सरस्वती की पूजा करने से विद्या और बुद्धि का वरदान मिलता है। माना जाता है कि इस दिन वसंत ऋतु की शुरुआत होती है। बसंत पंचमी के दिन से नए कार्य को शुरू करना बेहद शुभ माना जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार सृष्टि के रचनाकार भगवान ब्रह्मा ने जब संसार को बनाया तो पेड़-पौधों और जीव जंतुओं सब कुछ दिख रहा था, लेकिन उन्हें किसी चीज की कमी महसूस हो रही थी। इस कमी को पूरा करने के लिए उन्होंने अपने कमंडल से जल निकालकर छिड़का तो सुंदर स्त्री के रूप में एक देवी प्रकट हुई। उनके एक हाथ में वीणा और दूसरे हाथ में पुस्तक थी, तीसरे में माला और चौथा हाथ वर मुद्रा में था। ये देवी थी मां सरस्वती। मां सरस्वती ने जब वीणा बजाया तो संसार की हर चीज में स्वर आ गया। इसी से उनका नाम पड़ा देवी सरस्वती। ये दिन था बसंत पंचमी का। तब से देवलोक और मृत्युलोक में मां सरस्वती की पूजा होने लगी। ये तो बात हुई बसंत पंचमी की कथा के बारे में। अब आइए जानते हैं पूजा के शुभ मुहूर्त को। बसंत पंचमी के दिन मां सरस्वती की पूजा का शुभ मुहूर्त करीब साढ़े पांच घंटे तक रहेगा, जो कि 16 फरवरी को सुबह तीन बजकर छत्तीस मिनट पर पंचमी तिथि से लेकर अगले दिन यानी 17 फरवरी को सुबह पांच बजकर छियालीस मिनट तक होगा। ऐसे में पंचमी तिथि 16 फरवरी को पूरे दिन रहेगी। तो आइए अब जानते हैं बसंत पंचमी की पूजा विधि के बारे में। इस दिन मां सरस्वती की प्रतिमा या मूर्ति को पीले रंग के वस्त्र अर्पित करें। रोली, चंदन, हल्दी, केसर, चंदन, पीले या सफेद रंग के पुष्प, पीली मिठाई और अक्षत अर्पित करें। अब पूजा के स्थान पर वाद्य यंत्र और किताबों को अर्पित करें। इसके साथ ही मां सरस्वती की वंदना का पाठ करें। अब जानते हैं कि इस दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं। बसंत पंचमी के दिन किसी को अपशब्द बोलने से बचना चाहिए। इस दिन अपशब्दों व झगड़े से भी बचना चाहिए। बसंत पंचमी के दिन मांस मदिरा के सेवन से भी दूर रहना चाहिए। बसंत पंचमी के दिन पितृ तर्पण भी किया जाना चाहिए। इस दिन ब्रह्मचर्य का पालन करना बेहद जरूरी है।
बसंत पंचमी के दिन बिना स्नान किए भोजन नहीं करना चाहिए। इस दिन रंग बिरंगे कपड़े नहीं पहनने चाहिए। संभव हो तो पीले वस्त्र पहनने चाहिए। बसंत पंचमी के दिन पेड़ पौधे नहीं काटने चाहिए। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर से किसी और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।